INVESTMENT in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before INVESTING. Past performance does not guarantee future return.
जय माता दी दोस्तों, आज आपका ये दोस्त RAKESHBANSAL आपके साथ SHARE करेगा एक छोटी कंपनी यानी कि माइक्रो कैप कंपनी, बट मुनाफा है बड़ा। 80 साल पुरानी कंपनी है और मुझे लगता है री रेटिंग का एक बड़ा कैंडिडेट, एटलीस्ट टू एक्स दोगुना लगता है। यहाँ से आपके साथ मैं SHARE करूंगा पूरे के पूरे फंडामेंटल, पूरा का पूरा TECHNICAL चार्ट, अंत में दूंगा अपनी राय। बट उससे पहले मेरी गुजारिश है, आपको अगर मेरा वीडियो ये कंटेंट अच्छा लगे तो please do like and share the video. और अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो मेरी आपसे विनती है, मुझको आप सब्सक्राइब करें। तो जिस कंपनी की, छोटी कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है Sukhjeet starch and chemicals limited. NSE पर सिंबल है सुखजीत करके। 80 साल पुरानी कंपनी है, इस्टेब्लिश हुई थी पंजाब के एक छोटी सी जगह पर, फगवाड़ा पर, और उस समय के महाराजा जो थे जगजीत सिंह जी, उनकी ब्लेसिंग से कंपनी की शुरुआत हुई थी। भारत की second largest starch and derivative producer है ये, और इसके पास है 5 manufacturing plants, operational manufacturing plants है। और ये कंपनी करती क्या है, बनाती है और बेचती है variety of starch and starch based products, जैसे कि corn starch, liquid glucose, dextrose monohydrate, maltodextrin. और ये जो प्रोडक्ट्स हैं ना, ये यूज़ होते हैं वैरायटी ऑफ इंडस्ट्रीज़ में, जैसे कि फूड एंड बेवरेजेस में, फार्मास्यूटिकल्स में, टेक्सटाइल्स में। जैसे कॉर्न स्टार्च की बात करी, भैया घर पे लोग यूज़ करते हैं कॉर्न स्टार्च को सूप को थिक करने के लिए, फिर सॉसेज में ये डलता है, हम ग्रेवीज को घर पे थिक करते हैं तो उसमें भी स्टार्च डलता है, कॉर्न स्टार्च। लिक्विड ग्लूकोज क्या है भैया, स्वीटनर होता है, जनरली तो जनरली क्या मोस्टली यूज़ होता है कन्फेक्शनरीज में, आइसक्रीम्स में, बेकरी प्रोडक्ट्स में। बट भैया जो आप सर्दियों में गुड़ की पट्टी खाते हो ना, उसमें भी लिक्विड ग्लूकोज डला होता है। और जो ये जितनी भी हेल्दी बिस्किट्स के नाम पे चीज़ें बिक रही हैं ना, उसका लेबल उठाओगे तो अंदर पाओगे लिखा हुआ है लिक्विड ग्लूकोज। डेक्सट्रोस मोनोहाइड्रेट की मैंने बात करी है, भी टाइप ऑफ शुगर है जो यूज़ होता है फार्मास्यूटिकल एंड स्पोर्ट्स ड्रिंक के अंदर। फिर माल्टोडेक्सट्रिन कार्बोहाइड्रेट है जो कि यूज़ होता है as a food additive. Starch ना एक जगह और यूज़ होता है और यूज़ होना शुरू हुआ है in the making of biodegradable plastic. जब आप स्टारबक्स वगैरह में जाते हो ना, जो एक स्ट्रॉ देखते हो मोटी सी फैंसी सी, वो भी ना स्टार्च उसमें यूज़ होता है बनाने के लिए। और कंपनी की अगर आप क्लाइंटेल देखो तो बड़ी-बड़ी कंपनियां जैसे नेस्ले, डाइवर, हैंस, मैरिको, ये सब क्लाइंट्स हैं। और रेवेन्यू अगर आप इसका देखोगे तो स्टार्च और डेरिवेटिव से रेवेन्यू आता है 87% का, फाइन केमिकल से रेवेन्यू आता है 13% का, और ओवरऑल अगर आप देखो तो 18% रेवेन्यू इसको एक्सपोर्ट से आता है। और एक्सपोर्ट भी ये नहीं कोई छोटी मोटी कंट्री में है, अमेरिका और यूरोप में कंपनी एक्सपोर्ट करती है। और अब कंपनी का प्लान क्या है, to increase the production of value added products by at least 25% in next 2 years. भैया ये होगा तो क्या होगा, मार्जिन्स बढ़ेंगे, टॉप लाइन बढ़ेगी, सब कुछ क्या होगा, बॉटम लाइन बढ़ेगी। और कंपनी के पास है एक wholly owned subsidiary for food processing, और इस सब्सिडरी का नाम है एस एम एफ पी, यानी कि सुखजीत मेगा फूड पार्क है। ये एक स्पेशल पर्पस व्हीकल कंपनी ने बनाया था और इसको कमीशन किया था इन नवंबर टू, नवंबर 2020 में। ये जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है ना, बेसिकली क्या कर रहा है, ये डेवलप कर रहा है प्लॉट्स को for setting up food processing units including integrated milk processing unit, canning, ready to serve juices and beverages, dal and rice mining, instant traditional foods and starch extraction. Revenue कहाँ से आएगा भैया, प्लॉट को एक तो लीज करेगा, वहाँ से रेवेन्यू आएगा और साथ में चार्ज करेगा उनके ऊपर for, for the uses of common core infrastructure facilities. और फाइनेंशियल्स अगर आप इसके देखें तो एकदम बढ़िया है, कंटिन्यूअस profit मेकिंग कंपनी है, कंटिन्यूअस डिविडेंड पेइंग कंपनी है। 21% की पैट की ग्रोथ है पिछले 3 सालों की। डिविडेंड पे आउट अगर आप देखें तो 17.2% है। डिविडेंड यील्ड अगर आप देखें तो 2.46% है। और अगर आप इसकी profit की सी जी आर देखें पिछले 5 सालों की तो ग्रो कर रही है 32% से। और कंपनी ने रिसेंटली रिपोर्ट करा highest ever revenue of 1159 crore and PAT of 73 crore in financial year 22। Stock की पी क्या है मात्र 9, इंडस्ट्री की पी क्या है 24, वन थर्ड ऑफ इंडस्ट्री की पी पे चल रहा है भैया। अगर शोले का गब्बर आया ना तो बोलेगा बहुत नाइंसाफी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या भैया, हम देखते हैं रेड फ्लैग्स। कोई रेड फ्लैग नहीं है, कोई वारंट नहीं इशू कर रखे कंपनी ने लोअर प्राइस पे, कोई प्लेजिंग नहीं है, NSE BSE दोनों पे लिस्टेड है। और क्या है, मैनेजमेंट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे पूरा फोकस है, तो सब कुछ है, ऑल is well. Valuation देखें तो मार्केट कैप है मात्र 626 करोड़ की, 19% की रिटर्न ऑन इक्विटी है और TRADE कर रहा है 0.4 times market cap to sales ratio पर। सफिशिएंट लिक्विडिटी है, 60 करोड़ रुपए म्यूचुअल फंड में INVEST कर रखा है। डिविडेंड जैसा मैंने बताया रेगुलर डिविडेंड पेइंग कंपनी है। इतने बेहतरीन फंडामेंटल हैं, मेरे को तो लगता है कि भैया मेरे इस वीडियो के बाद मतलब कि सूनर और लेटर कोई बड़ा निवेशक माइक्रो कैप STOCKS का जरूर इसमें स्टेक लेगा। इतने बढ़िया इसके ना फंडामेंटल्स हैं। और ये फंडामेंटल्स देखिए मैंने आपके साथ SHARE करा, मैं दिखाता हूँ आपको इसका TECHNICAL चार्ट। ये देखो जी, ये है इसका मंथली TECHNICAL चार्ट। ये तो यहाँ पे साइडवेज चल रहा था 2011-12 में। कंटिन्यूसली STOCK ने एक रैली दी, STOCK ने 615 के प्राइजेस लगाए। देखो जी 615 के यहाँ से एक रैली ली थी एक सौ चालीस रुपये से मार्च 2020 में, यहाँ 640 के भाव लगाए, करेक्शन ली। अब टेक्निकली जो मेरा कोर एरिया है, मुझे लगता है कि भैया बॉटम के आसपास है, बॉटम is in place. इन स्तरों पर करेक्शंस पे भैया इसको खरीदना चाहिए और अगर आप खरीदते हैं तो भैया मुझे लगता है एक अच्छी रिटर्न देखने को मिलेगी। ये वाले हाइज भी STOCK क्रैक कर देगा, 614 के हाइज भी क्रैक करेगा, 412 के अराउंड चल रहा है। मुझे लगता है इजीली ये STOCK जो है ना 800 प्लस पे जाके सेटल होगा जैसे ही मोमेंटम आएगा। और खुदा ना खास्ता कोई, जैसा मैं कह रहा हूँ, कोई निवेशक माइक्रो कैप का कोई आ गया, कोई बड़ा नाम आ गया तो री रेटिंग जल्दी देखने को मिलेगी। और चार्ट एकदम बढ़िया है। ये तो देखो, ये तो मंथली चार्ट है, अच्छा चार्ट है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि करेक्शन खत्म नहीं हो रही है तो चार्ट को उल्टा कर देते हैं। अब लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि गिरेगा ये, तो चार्ट उल्टा है ये, ठीक है। ये तो मंथली चार्ट हो गया। सिमिलरली देखो ये वीकली चार्ट है, करेक्शंस हैं, करेक्शन लग रहा है, क्लियरली लग रहा है ख़त्म हो चुकी है, बेस बना हुआ है, गिरावट पे मुझे लगता है इसको एक्यूमुलेट करना चाहिए। तो देखो दोस्तों, मैंने आपके साथ SHARE करा पूरा TECHnical, पूरा फंडामेंटल सब कुछ SHARE करा। मुझे लगता है ये एटलीस्ट टू एक्स यहाँ से होना चाहिए, ठीक है ना, टू एक्स होना चाहिए, टू एक्स के ऊपर सेटल होना चाहिए। एक बार वहाँ 800 प्लस आएगा तब इसको रिव्यू कर लेंगे। तो आज मैंने देखिए आपके साथ SHARE करा है एक बेहतरीन, आ, STOCK जो मुझे एकदम मल्टी बैगर इसके अंदर पोटेंशियल है और कोई भी रेड फ्लैग मुझे लग, इसमें देखने को नहीं मिला है। तो अपना फीडबैक दोस्तों जरूर SHARE कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। आज के लिए बस इतना ही। अपना प्यार और स्नेह यूं ही बनाए रखिए, फिर मिलेंगे। Thank you.